नमस्कार दोस्तों, Astro Study चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम बात कर रहे हैं ग्रहों के राजा सूर्य की। सूर्य ग्रह से संबंधित कौन-कौन सी बीमारियां हो सकती हैं। जन्म कुंडली में सूर्य छठे, आठवें, बारहवें बैठा हो अथवा सूर्य की महादशा चल रही हो अथवा सूर्य अपनी नीच राशि तुला में बैठे हों अथवा सूर्य के साथ राहु, केतु इत्यादि की युति बन रही हो, जिसके कारण सूर्य का शुभ प्रभाव कम हो जाता है जीवन में और हमारे जीवन में अनेक प्रकार के मानसिक तनाव, आरोप प्रत्यारोप, कोर्ट कचहरी के मामले, सरकार के तरफ से अनेक प्रकार की यातनाएं भी पुलिस प्रशासन इत्यादि से संकट मंडराने लगते हैं। ऐसे में सूर्य का उपाय क्या है, सूर्य के कितने जप होते हैं, सूर्य किस प्रकार का ग्रह है, सूर्य का किस प्रकार दान किया जाए, इन सारी वस्तुओं का विवेचन इस वीडियो में हम कर रहे हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कि सूर्य ग्रह का जो जन्म हुआ है वह कलिंग देश में हुआ है। इनका गोत्र कश्यप है और इनकी जाति जो है वह क्षत्रिय जाति है। इनकी माता अदिति हैं और जन्म के समय का नाम इनका मार्तंड है। इनकी दो पत्नियां हैं। प्रथम पत्नी की संज्ञा जिससे वैवस्वत, मनु, यम, यमी उत्पन्न हुए। दूसरी पत्नी छाया जिससे सावर्णिकी, मनु, शनि, ताप्ती और अश्विनी का जन्म हुआ है। यह ग्रह क्रूर ग्रह के अंतर्गत आता है। हम सभी जान रहे हैं कि सात ग्रह हैं, राहु केतु छाया ग्रह हैं, तो उनमें यह सूर्य ग्रहों का राजा होते हुए क्रूर प्रकृति का ग्रह है। एक राशि में तीस दिन निवास करते हैं, एक महीने तक एक राशि में रहते हैं। इनका बीज मंत्र ओम घृणि सूर्याय नमः, ओम ह्रीं रौम सूर्याय नमः अथवा ओम सूर्याय नमः। इनका तांत्रिक मंत्र जो है, जो अत्यंत शक्तिशाली है और शीघ्र ही प्रभावशाली है, वह है ओम राम ह्रीं रौम सह सूर्याय नमः। इनका वैदिक मंत्र जो है ओम आकृष्णेन रजसा वर्तमानो निवेशयन्न मृतन्मर्त्यञ्च हिरण्ययेन सविता रथेना देवो जाति भुवनानि पश्यन्न। इनका पुराणोक्त मंत्र जो है ओम जपा कुसुम संकासम काश्यपेयम महाद्युतिम तमोरिम सर्व पापघ्नम प्रणतोस्मि दिवाकरम। जप संख्या जो है वह सात हजार है, परंतु ध्यान रहे कि यह सात हजार की संख्या सत्ययुग के लिए है। कलयुग में इसको चार गुना करना पड़ता है, अर्थात सात हजार का चार गुना अट्ठाईस हजार होगा और उसका अट्ठाईस सौ दशांश हवन होगा और उसका दशांश तर्पण, उसका दशांश अट्ठाईस सौ का दशांश दो सौ अस्सी और दो सौ अस्सी का दशांश मार्जन होगा जो अट्ठाईस बार होगा। इस प्रकार कुल मिला जुला करके इकतीस हजार एक सौ आठ इनका जप हवन, तर्पण और मार्जन होता है। जब आप जप करें सूर्य नारायण का तो सूर्योदय काल के समय में प्रातः काल में इनका जप करना चाहिए और जप पूरा करने के बाद जो हवनीय वस्तु है वह अर्क अर्थात मदार, मदार की लकड़ी से हवन करना चाहिए। सूर्य यदि नीच राशि में चले गए हैं, तुला राशि में चले गए हैं, अशुभ प्रभाव को दे रहे हैं, तो साढ़े छः रत्ती का माणिक या विद्रुम धारण करना चाहिए। सूर्य की प्रसन्नता के लिए दान करने की जाने वाली जो वस्तुएं हैं उनमें सुवर्ण अर्थात सोना, तांबा, माणिक, गुड़, गेहूं, लाल गाय, लाल पुष्प, लाल वस्त्र और लाल चंदन संकल्प करके दान करने से सूर्य से संबंधित पीड़ा समाप्त होने लगती है। कई बार हम देखते हैं कि सूर्य यदि खराब अवस्था में चला गया है तो पिता के साथ उस जातक का व्यवहार ठीक नहीं रहता। ऐसे में पिता से व्यवहार सही करने के लिए, परिवार की समस्याओं को दूर करने के लिए भी सूर्य का कवच पाठ करना सबसे श्रेयस्कर है। हाथ में जल लेकर विनियोग करना चाहिए। अस्य श्री सूर्य कवच स्तोत्रस्य ब्रह्मा ऋषि अनुष्टुप छंदः सूर्यो देवता सूर्य प्रीत्यर्थे जपे विनियोगः। ऐसा बोल के जल छोड़ना है और फिर इस कवच का श्रवण करना है अथवा पाठ करना है। शृणुष्व मुनिशार्दूल सूर्यस्य कवचं शुभं शरीरारोग्यदं दिव्यं स्वभौ सौभाग्यदायकं देदीप्यमानमुकुटं स्फुरन्मकरकुण्डलं ध्यात्वा सहस्रं किरणं स्तोत्रं मेतत्तु दीरयेत्। शिरो मे भास्करः पातु ललाटे मे नृपति नेत्रे दिनमणिः पातु श्रवणे वासरेश्वरः। घ्राणं धर्मं धृणिः पातु वदनं वेदवाहनः। जिह्वा मे मानदः पातु कंठं मे सुरवन्दितः। रक्षात्मकं स्तोत्रं लिखित्वा भूर्जपत्रके ददाति यः करे तस्य वशगा सर्वसिद्धयः। सुस्नातो यो जपेत् सम्यक् योधीते स्वस्थ मानसः स रोगमुक्तो दीर्घायु सुखं पुष्टिं च विन्दति। इसका अर्थ ये हुआ कि रविवार के दिन इस स्तोत्र को भोजपत्र पर लिखकर लाल कपड़े में बांधकर यदि अपने हाथों में पहनते हैं तब भी सूर्य से संबंधित पीड़ा समाप्त हो जाती है। और इससे भी कारीगर स्तोत्र सूर्य का स्तोत्र है, जिसको पढ़ने मात्र से सूर्य की पीड़ा निवृत्ति को प्राप्त करती है।
अथ सूर्यस्तोत्रम। नवग्रहाणां सर्वेषां सूर्यादीनां पृथक् पृथक् पीडां च दुस्सहा राजन् जायते सततं नृणां। पीडा नाशय राजेन्द्र नमामि शृणु भास्वतः। सूर्यादीनां च सर्वेषां पीडा नश्यति शृण्वतः। आदित्यः सविता सूर्यः पूषार्कः शीघ्रगो रविः भगस्त्वष्टार्यमा हंसो हंलिस्तेजो निलिर्धरः। दीनानाथो दिनकरः सत्पसप्ति प्रभाकरः विभावसुर्वेदकर्ता वेदांगो वेदवाहनः। हरिदस्वः कालवक्त्रः कर्मसाक्षी जगत्पतिः पद्मिनी बोधको भानुर्भास्करः करुणाकरः। द्वादशात्मा विश्वकर्मा लोहिताङ्गस्तु मोदनः। जगन्नाथोस्तर्विन्दाक्ष कालात्मा कश्यपात्मजः। भूताक्षयो ग्रहपतिः सर्वलोकनमस्कृतः। जपाकुसुमसङ्काशो भास्वान् दितिनन्दनः। ध्वान्ते भसिंह सर्वात्मा लोकनेत्रो विकर्तनः। मार्तण्डो मिहिरः शूरस्तपनो लोकतापनः। जगत्कर्ता जगत्साक्षी शनैश्चर पिता जयः। सहस्ररश्मिस्तरणिर्भगवान् भक्तवत्सलः। विवस्वानादिदेवश्च देवदेवादिवाकरः। धन्वन्तरिव्याधिहर्ता दुर्दुर्कुष्ठनिवारकः। चराचरात्मा मैत्रेयो अमितो विष्णुविकर्तनः। लोकशोकापहर्ता च कमलाकर आत्मभू। नारायणो महादेवो रुद्रः पुरुषैश्वरः। जीवात्मा परमात्मा च सूक्ष्मात्मा सर्वतोमुखः। इंद्रो नलो यमश्चैव निरुतो वरुणो नीलः। श्रीद ईशान इंदुश्च भौमः सौम्यो गुरुः कविः। शौरिर्विधुन्तुदः केतुः कालः कालात्मको विभुः। सर्वदेवमयो देव कृष्णः कामप्रदायकः। य एतैर्नामभिर्मन्त्र्यो भक्त्या स्तौति दिवाकरं। सर्व पापविनिर्मुक्तः सर्वरोगविवर्जितः। पुत्रवान् धनवान् श्रीमान् जायते स न संशयः। रविवारे पठेद्यस्तु नामान्येतानि भास्वतः। पीडा शान्तिर्भवेत् तस्य ग्रहाणां च विशेषतः। सद्यः सुखमवाप्नोतिर् आयुर्दीर्घं च नीयजम्। यह भविष्य पुराण में आदित्य स्तोत्र के नाम से प्राप्त होता है। इसको पढ़ने मात्र से सूर्य से संबंधित पीड़ाएं नाश को प्राप्त करती हैं। भगवान सूर्य के पवित्र 21 नाम है जो अत्यंत गोपनीय हैं। उन गोपनीय नामों को श्रवण करने मात्र से सूर्य भगवान की कृपा प्राप्त होती है। सूर्य की महादशा चल रही हो उसमें सूर्य के शुभ फल हमें प्राप्त होते हैं। विकर्तनो विवस्वांश्च मार्तंडो भास्करो रविः। लोकप्रकाशकः श्रीमान् लोकचक्षुर्महेश्वरः।
लोकसाक्षी त्रिलोकेशः कर्ता हर्ता तमिस्रः तपनस्तापनश्चैव शुचिः सप्ता स्ववाहनः गभस्ति हस्तो ब्रह्मा च सर्वदेव नमस्कृतः एकविंशतिरित्येष स्तव इष्ट सदा रवे। इस प्रकार भगवान सूर्य का यह 21 नाम स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। इनको आप हिंदी में भी पाठ कर सकते हैं। सूर्य भगवान के लिए आप सूर्य का अर्घ देते हैं, उसमें लाल फूल, लाल चंदन डालकर भगवान सूर्य को सूर्योदय के समय में सूर्यार्घ देने मात्र से भी सूर्य भगवान की कृपा प्राप्त होती है। सूर्य के लिए जो दान वस्तुएं बतलाई हैं उनको भी सूर्य उदय के बेला में ही दान करना चाहिए। इसका जप भी सूर्योदय के समय में ही करना चाहिए और इस प्रकार सूर्य भगवान की कृपा हमारे जीवन में प्राप्त होती है।